मुदी जी लाए है नारी शक्ती का बंदन बील वोरे भारत की महलाओं का खूशे दील सारे विरोधी अब हो जाएंगे कील अच्छी शैद के लिए उन्हें लेनी पड़ेगी पील क्योंकि देश की जंता घमंड या गड़ बंदन को करेगी नील मजबुत हो जाएगी नारी शक्ती सभी महलाओं को मिल जाएगी मुक्ती तशक्त हो गई है नारी ओ पड़ जाएगी हम सभी को भारी महलाओं को उनके काम में मत अड़ाओ महलाओं पर आन्य करने वालं पर गाड़ी चड़ाओ सभापती महोदाय, मैं बहुत बार गया हूँ, सभापती महोदाय, मैं बहुत बार जाकर आया हूँ रोज, लेकिन महला बिल के कारण मैं आज बहुत ही हूँ, खूद, रादियो जी प्लीस, आप बोले आज, अब मजबूत हो जाएगी नारी शक्ति, सभी महलाओं को मिल जाएगी मुक्ति, महलाओं की गाड़ी अब नहीं कहीं भी रुखेगी, महलाओं की गाड़ी अब कहीं भी नहीं रुखेगी, महलाओं की गाड़ी अब कहीं भी नहीं रुखेगी, महलाओं अब किसी के साम है नारी सशक्त हो गई है नारी ओ पड़ जाएगी हम सभी को भारी लोगसभा विदान सबा में महलाइ अच्छी कहलेगी पारी लोगसभा विदान सबा में महलाइ अच्छी खेलेगी पारी और मोधी जी के साथ अब आएगी महिलाए सारी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लेकिन समाज को आपस में मत लडाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लेकिन समाज को आपस में मत लडाओ महलाओं को उनके काम में मत अड़ाओ महलाओं पर आन्य करने वालं पर गाड़ी चड़ाओ मोधी है तो मुमकीन है मोधी है तो मुमकीन है मोधी नहीं तो मुमकीन नहीं मोधी है तो विकास है मोधी नहीं तो विकास नहीं मोधि है इसले नیا सौंसद बहुन है लेकिन मोधि नहीं तो अदिक सता नहीं मोधि है तो सामाजिक नाय है लेकिन मोधि नहीं तो अदिक सतान है प्लादिक न्याय नहीं प्लीज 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 थेखिए और युद्ट भूम्हेन सब्सक्राइब कर दो मैंला बील का समर्तन में मैं खड़ा हूं क्योंकि मैं कई साल महिला उनके लड़ा हूं मोधी जी का ए निरने बहुती बढ़ा है जब हो जाएंगे खील अच्छी शैद के लिए उन्हें लेनी पड़ेगी पील क्योंकि देश की जनता घमंडिया घडबंदन को करेगी नील मानिया ठावले जी मैं दूसरे स्पीकर को बुलाओंगा प्लेज मानिया ठावले जी मैं दूसरे स्पीकर को बुलाओंगा प्लेज मुझे लगता है कि आपका समय खत्म हो गया मैं दूशरे को बूला रहा हूँ नो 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 I will not allow जो महिला अरक्षन विदेक को लाने में डॉक्टर बाबा सब अंबड़कर की भूमिका और हुँगी उक्दान भारत की जनका की नहीं पूला हो सकती है डॉक्टर बियार अंबड़कर को 1948 में माननिय पंडिज वाला नहरूजी द्वारा हिंदू कोड़ विक्षित करने के लिए गठी दूप समीति के अदिश के रूप में चुना गया था और 9 अप्रेल 1948 को एक चैन समीति द्वारा भीजा गया था चार साल के विचार उमर्स के बाद यह अनिलनायक रहा हूं उनके अपने शब्दों में उन्होंने बोला था मार डाला और अब प्रयुक्त और गुम्नाम होकर मर गए सुतंद्र भारती सौंसत में तैंक्यू तैंक्यू यह सबसे लंबी भैस थी थैंक्यू अब दूसरे स्पिकर को बुला रहा हूं